हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे और आपके यूट्यूब चैनल finance wala में। तो LIC का धन संचय प्लान दोस्तों टेबल नंबर 865 डिस्कस करेंगे हम आपके साथ इस वीडियो में, जिसको कि 14 जून 2022 में लॉन्च किया गया था। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे हम कि प्रीमियम पेमेंट के कितने ऑप्शन है। इसमें आपको सिंगल प्रीमियम का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें कि आपको आपका पॉलिसी पीरियड के बाद आपके गारंटीड इनकम बेनिफिट शुरू हो जाएंगे। उसके साथ ही दोस्तों मैच्योरिटी पे आपको मैच्योरिटी बेनिफिट्स और गारंटी टर्मिनल बेनिफिट्स भी दिए जाएंगे। अगर आपने रेगुलर या फिर लिमिटेड प्रीमियम ऑप्शन चुना होगा तो जब भी आपका प्रीमियम पेमेंट टर्म कंप्लीट होगा उसके बाद आपके गारंटीड इनकम बेनिफिट्स शुरू हो जाएंगे। उसके साथ ही मैच्योरिटी पे आपको मैच्योरिटी के बेनिफिट्स, साथ में आपको गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट्स दे दिए जाएंगे। इसमें दोस्तों आपको अच्छा खासा लाइफ कवर भी देखने को मिल जाएगा, तो डेथ बेनिफिट्स भी अवेलेबल हैं इस प्लान में। चार ऑप्शन दोस्तों आपको इस प्लान में मिलेंगे, चारों में से आपको कोई भी एक ऑप्शन चुनना है। पहले जो दो ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, ये रेगुलर और लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट वालों के लिए हैं। ऑप्शन ए में आता है लेवल इनकम बेनिफिट, कहने का मतलब जो भी आपके इनकम बेनिफिट्स होंगे वो आपको हर साल एक जैसे मिलते रहेंगे। ऑप्शन बी में आता है दोस्तों इंक्रीजिंग इनकम बेनिफिट, इसमें क्या होगा, हर साल जो आपके इनकम बेनिफिट होंगे वो पाँच परसेंट से बढ़ के मिलेंगे आपको। इस साल जितने मिल रहे हैं अगले साल उससे पाँच परसेंट ज़्यादा, उससे अगले साल उससे पाँच परसेंट ज़्यादा। ठीक है दोस्तों, सिंगल प्रीमियम पेमेंट टर्म की बात करें तो ऑप्शन सी आता है उसमें सबसे पहले। इसमें जिस बंदे ने सिंगल प्रीमियम लिया होगा उनको लेवल इनकम बेनिफिट मिलेंगे, कहने का मतलब उनके एक जैसे बेनिफिट हर साल मिलते रहेंगे। ऑप्शन डी अगर कोई लेता है सिंगल प्रीमियम वाला तो उसको भी लेवल इनकम बेनिफिट्स नॉर्मल मिलेंगे, लेकिन उसके साथ उनको एनहेंस्ड लाइफ कवर मिलेगा। कहने का मतलब कि जो लाइफ कवर होगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो कम से कम एज ऑप्शन ए में तीन साल रखी गई है दोस्तों। मैक्सिमम एज की बात करें तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में पचास साल, ऑप्शन सी में पैंसठ साल और ऑप्शन डी में चालीस साल रखी गई है। कम से कम मैच्योरिटी है दोस्तों अठारह साल रखी गई है ऑप्शन ए में। मैक्सिमम मैच्योरिटी एज की बात करें तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में पैंसठ साल, ऑप्शन सी में अस्सी साल और ऑप्शन डी में पचपन साल रखी गई है। पॉलिसी टर्म की बात करें ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में दस साल और पंद्रह साल का देखने को मिल जाएगा। ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में आपको पाँच, दस और पंद्रह साल का देखने को मिल जाएगा। पे आउट पीरियड जो कि आपका होगा इनकम बेनिफिट का पीरियड, वो दोस्तों ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में आपके प्रीमियम पेमेंट टर्म के बराबर होगा। ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में वो आपके पॉलिसी टर्म के बराबर होगा। कम से कम प्रीमियम की बात करें तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में आपको तीस हज़ार रुपये कम से कम सालाना प्रीमियम पे करना होगा। ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में कम से कम आपको दो लाख का प्रीमियम पे करना होगा। मैक्सिमम प्रीमियम की दोस्तों कोई लिमिट नहीं है, ये टोटली डिपेंड करेगा आपकी इनकम पे। कम से कम दोस्तों जो सम अश्योर्ड ऑन डेथ है वो ए और ऑप्शन बी में थ्री पॉइंट थ्री जीरो लाख का रखा गया है, ऑप्शन सी में ढाई लाख का और ऑप्शन डी में बाईस लाख का। बाईस लाख का इसलिए क्योंकि ऑप्शन डी में आपको एनहेंस लाइफ कवर मिलता है।
प्रीमियम पेमेंट टर्म की बात करें, अगर आप 10 साल का पॉलिसी टर्म लेते हो तो आपको 5 और 10 साल का देखने को मिल जाएगा। अगर आप 15 साल का पॉलिसी टर्म लेते हो तो आपको 5, 10 और 15 साल का देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों गारंटीड इनकम बेनिफिट्स, इनको कैलकुलेट कैसे किया जाएगा। तो सबसे पहले रेगुलर और लिमिटेड प्रीमियम वालों के लिए देख लें, आपके एनुअलाइज प्रीमियम को जीआईबी मल्टीपल, जीआईबी मतलब गारंटीड इनकम बेनिफिट मल्टीपल को मल्टीप्लाई किया जाएगा मॉडल फैक्टर फॉर जीआईबी के साथ। सिंगल प्रीमियम वालों के लिए सिंगल प्रीमियम को मल्टीप्लाई किया जाएगा जीआईबी मल्टीपल से और उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा मॉडल फैक्टर फॉर जीआईबी से। अब दोस्तों जीआईबी मल्टीपल का जो चार्ट है ऑप्शन ए और ऑप्शन बी के लिए वो आपके सामने यहाँ है और ऑप्शन सी और ऑप्शन डी के लिए चार्ट यहाँ पे है, यहाँ से आप वैल्यू ले सकते हैं। अगर बात करें मॉडल फैक्टर फॉर जीआईबी की तो उसका चार्ट ये है दोस्तों, और आपको मैं बता दूं मॉडल फैक्टर फॉर जीआईबी चारों ऑप्शंस के लिए सेम है। नेक्स्ट कैलकुलेशन की बात करें गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट्स की, जिसको जीटीबी कहा जाता है, तो रेगुलर और लिमिटेड प्रीमियम वालों के लिए फॉर्मूला है एनुअलाइज प्रीमियम को मल्टीप्लाई किया जाएगा जीटीबी मल्टीपल से, उसको मल्टीप्लाई किया जाएगा मॉडल फैक्टर फॉर जीटीबी से। अगर किसी ने सिंगल प्रीमियम ऑप्शन चुना है तो सिंगल प्रीमियम को मल्टीप्लाई किया जाएगा जीटीबी मल्टीपल से और उसको मल्टीप्लाई किया जाएगा मॉडल फैक्टर फॉर जीटीबी से। इनके चार्ट की बात करें दोस्तों तो GTB multiple for policy term option A और ऑप्शन बी के लिए चार्ट ये है और ऑप्शन सी और ऑप्शन डी के लिए ये रहा। और दोस्तों जो मॉडल फैक्टर है जीटीबी का, ये चारों ऑप्शन के लिए यहाँ पे भी सेम है, उसका चार्ट आपके सामने तीसरे नंबर पे दिया हुआ है। डेथ बेनिफिट्स पे आए अगर हम, अगर किसी इंडिविजुअल की डेथ जिन्होंने ये पॉलिसी ली है पे आउट पीरियड से पहले हो जाती है तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी के केस में ईयरली प्रीमियम का 11 टाइम्स नॉमिनी को दिया जाएगा। ऑप्शन सी के केस में सिंगल प्रीमियम का 125% और ऑप्शन डी में सिंगल प्रीमियम का 11 टाइम्स उनके नॉमिनी को दिया जाएगा। अगर दोस्तों डेथ पे आउट पीरियड के बाद में होती है तो जो बेनिफिट्स उस इंडिविजुअल को मिलने थे वो सारे नॉमिनी को मिल जाएंगे, जैसे कि गारंटीड इनकम बेनिफिट्स हो गए और गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट्स हो गए, ये सारे नॉमिनी को दे दिए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।